हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग। Maurya Education में आपका स्वागत है। बच्चों आज हम पढ़ेंगे geometrical construction का, जो कि लगभग लगभग लास्ट पार्ट होने को आया है। इसके पहले का वीडियो हमने कंप्लीट कर दिया है और आप लोगों के लिए अपलोड भी कर दिया है, तो आप लोग उसको ध्यान से थोड़ा देखिए और समझिए, उसको समझकर कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश कीजिए। उसमें हर पॉइंट को मैंने क्लियर क्लियर समझाया है बच्चों कि ट्रायंगल को कैसे ड्रॉ करते हैं, कैसे तीनों साइड दिया रहता है तब हम ड्रा करते हैं, तीन साइड के जगह दो साइड दिया है, एक एंगल दिया है तब कैसे ड्रा करते हैं, ये सारी चीज़ें हमने वहाँ पर देखा और समझा है। आज हम practice set 6 में यहाँ पर कंप्लीट करेंगे बच्चों कि कांग्रुएंस ऑफ सेगमेंट, किसी को हम कांग्रुएंट कैसे बोलते हैं। देखिए कांग्रुएंट का मीनिंग होता है एक रूपता, समरूपता, जिसको अगर हम हिंदी में बोलें तो कोई सेम सेम दिखता हो, सेम एक ही जैसा उसका डिक्टो सारा मेजरमेंट हो, तो उसको हम कांग्रुएंट बोलेंगे, उसको हम कांग्रुएंट बोलेंगे। देखिए कांग्रुएंट का मीनिंग ही समरूपता होती है। जैसे कि यहाँ पर देखिए कांग्रुएंस को समझाया गया है कि congruence of a segment, congruence किसी सेगमेंट, किसी लाइन सेगमेंट को या किसी डायग्राम को जो सेगमेंट दिया हुआ है इसको हम कांग्रुएंट कब बोलते हैं। इसका देखिए डिफिनीशन हमको दिया है बच्चों, मैंने यहाँ पर लिखा है if given line segments are equal in length they are congruent. अगर कोई लाइन सेगमेंट हमको दिया है, कोई लाइन सेगमेंट हमको दिया है और दूसरे जिससे हम उसको कंपेयर कर रहे हैं, जिसको जिससे हम उसको कंपेयर कर रहे हैं, अगर दोनों का मेजरमेंट, दोनों का लेंथ सब कुछ सेम है तो उसको हम क्या बोलेंगे, एक लाइन को दूसरे लाइन का कांग्रुएंट बोलेंगे। एक लाइन दूसरे की क्या होगी, कांग्रुएंट होगी। अगर मैं बोलूं ये लाइन यहाँ पर मान लीजिए सेवन सेंटीमीटर की है, ठीक है, कितना मैंने लिखा, सेवन सेंटीमीटर लिखा, और उसके अगेंस्ट में एक लाइन और है, ए बी सेवन सेंटीमीटर है और यहाँ पर पी क्यू जो है ये भी कितना है, सेवन सेंटीमीटर है। मतलब लाइन ए बी भी हमारा कितना सेवन सेंटीमीटर और पी क्यू भी सेवन सेंटीमीटर है। तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे बच्चों इसको, देखिए लाइन सेगमेंट ए बी क्या बोलेंगे इसको, लाइन सेगमेंट ए बी। देखिए यहाँ पर ए बी हमने लिखा है, is the congruent. Congruent की साइन हम इसको बोलते हैं। देखिए जैसे इक्वल टू की साइन रहे और ऊपर हल्का सा जैसे एस बना हुआ रहता है ना, आप एस बना दीजिए, इसको हम कांग्रुएंट बोलते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, कांग्रुएंट की साइन बोलते हैं। तो लाइन ए या लाइन सेगमेंट ए, या शॉर्ट में हम बोल सकते हैं कि segment A B, segment A B is the congruent segment. इसका कांग्रुएंट सेगमेंट क्या है, पी क्यू। दूसरे वर्ड में हम क्या बोल सकते हैं, पी क्यू लाइन सेगमेंट या segment P Q is the congruent of segment A B. ठीक है, तो I hope कि आपने इसको अच्छे से जान लिया होगा, समझ लिया होगा। ठीक है, आगे देखिए यहाँ पर लाइन दिया है। अब देखिए लाइन का कोई ऐसा मीनिंग नहीं है कि एक ही तरह एक ही पैरेलल बनी हो, लाइन आड़ी तिरछी या एक दूसरे से समानांतर हो सकती है, पैरेलल हो सकती है या क्रॉस हो सकती है। यहाँ पर हम बात किसकी कर रहे हैं, कॉन्ग्रुएंट में मेजरमेंट की बात कर रहे हैं। यहाँ पर हम क्या सीख रहे हैं, फिलहाल मेजरमेंट को सीख रहे हैं। अब लाइन ए बी मान लीजिए ये कितना है बच्चों, मान लीजिए 5.5 सेंटीमीटर है। कितना है, 5.5 सेंटीमीटर है। और यहाँ से हमने जो पी क्यू ड्रॉ करा है, पी क्यू भी हमारी कितनी है, 5.5 सेंटीमीटर है। मतलब line A B equal to 5.5 centimetre और line P Q is equal to 5.5 centimetre. तो इसको भी हम क्या बोलेंगे कि line B A B is the congruence of line P Q, या ऐसा भी बोल सकते हैं कि line B A, line B A is the congruent of line Q P या पी क्यू, हम चाहे जैसे इसको बोल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक आपका पॉइंट क्लियर हो गया। अब हम देखते हैं कि जो practice set 6 दिया है, यहाँ पर हमको जो practice set 6 दिया है इसमें हमको क्या करना है। देखिए मैंने क्वेश्चन यहाँ पर लिखा है आपके लिए, क्लियर क्लियर आपको क्वेश्चन दिखता रहेगा बच्चों कि write the names of pairs of congruent line. यहाँ पर हमको लाइन को क्या बताना है, कॉन्ग्रुएंट लाइन। ये जो लाइन दी गई है इसकी कॉन्ग्रुएंट लाइन कौन सी होगी। अब इसको हमको क्या करना है, मेजर करके बताना है। Use a divider to find them. Divider को यूज करते हुए हमको बताना है। देखिए हमको लाइन, यहाँ पर एंगल की बात नहीं की गई है, यहाँ पर हमको क्या बताना है, लाइन की बात की गई है। तो लाइन हम किसको किसके बराबर बता सकते हैं। अब देखिए मैं स्केल से अगर मेजर करके आपको बताऊं, या आप राउंडर से चेक कर लीजिए, या जो डिवाइडर बोलते हैं सेम राउंडर और उसमें दो नोक बने रहते हैं, एक देखिए यहाँ पर एक फर्स्ट है और एक सेकंड, उसको हम बोलते हैं डिवाइडर। तो यहाँ हम डिवाइडर के जगह किसको यूज कर ले रहे हैं, हम चलिए राउंडर को यूज करते हैं, हमको दो पॉइंट से मीनिंग है। अब देखिए जैसे मैं इसको मेजर करूं एम और जी, देखिए हमारे पास क्या है, जी एक सेंटर दिया है इन लोगों का, ये जो लाइन बनी हुई है, ठीक है, एम जी यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, और इस लाइन को अगर हम मेजर करें यहाँ से एम आर, ठीक है, एम आर देख रहे हैं, तो दोनों लाइन क्या आ रही है, इक्वल आ रही है। तो इसको हम क्या बोल सकते हैं बच्चों, इसको हम बोल सकते हैं कि M G, M G line congruent किससे है, जी आर, जी आर बोल सकते हैं या हम आर जी भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो हम एम जी को कॉन्ग्रुएंट किसके बता दिए, जी आर को बता दिए। और जी आर का कॉन्ग्रुएंट क्या होगा, जी आर का कॉन्ग्रुएंट हम एम जी को बोल सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको दोनों तरह से लिख सकते हैं। सेकेंड पर चलते हैं, सेकेंड हम देखते हैं कौन सी लाइन किसके बराबर है। देखिए मैं अगर लाइन सी को मेजर करूं, लाइन सी को मेजर करूं तो यहाँ पर सी आ रहा है, ठीक है। इसको अगर हम मेजर देखो बी से कर रहे हैं, बी से कर रहे हैं तो बी क्या आ रहा है, इसके बराबर आ रहा है। तो लाइन हमारा क्या हो जाएगा, जी सी, जी सी। इसको हम सेगमेंट भी लिख सकते हैं, इसको हम सेगमेंट भी लिख सकते हैं। तो जी सी किसके बराबर है, जी बी, जी बी के बराबर है, ठीक है। देखिए मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पर लिखा हूँ, जो ड्रा किया हूँ, आपके बुक में कुछ अलग भी दिखेगा तो कोई मतलब नहीं है। आप जैसे डायग्राम बनाएंगे आपको कांग्रुएंसी दिखानी, आपको यहाँ पर क्या करना है, कांग्रुएंसी दिखानी। अब देखिए जैसे मैं एम जी को मार्क करूँ, एम जी को मार्क करूँ तो एम जी को अगर मैं मार्क करूँ तो देखिए जी ई के भी बराबर आ रहा है, ठीक है। तो हम आगे क्या लिख सकते हैं, segment, segment M G, segment M G is the congruent आप किससे हो जाएगा, जी ई हो जाएगा। या इसको हम कांग्रुएंट, देखिए ये दोनों कांग्रुएंट है तो हम जी आर को भी कांग्रुएंट दिखा सकते हैं, जी आर. तो एम जी कांग्रुएंट किससे है, जी ई है, और जी आर ऑलरेडी हमने दिखाया है, तो जी आर को भी हम किससे दिखा सकते हैं, ये दोनों को हम कांग्रुएंट दिखा सकते हैं, ये दोनों को हम कांग्रुएंट दिखा सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अगर हम देखें जी सी हो गया, अब हमारे पास जी डी बचा है, या हम जी ई ले लेते हैं, जी ई को मेजर करते हैं और देखिए जी एन, जी एन भी क्या हो रहा है, बराबर हो रहा है। तो हम segment, segment G E is the congruent आप किससे हो जाएगा, जी एन हो जाएगा, जी एन हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको कांग्रुएंसी दिखा सकते हैं बच्चों, बहुत सिंपल है। कांग्रुएंट मतलब सेम सेम, सिंपल आपको दिखाना है, सेम मेजरमेंट होना चाहिए, ठीक है। अभी हम फिलहाल लाइन के लिए पढ़ रहे हैं तो लाइन के लिए हमको सेम यही कांग्रुएंसी देखनी है। इसके आगे हम जब ट्रायंगल को देखेंगे या एंगल को देखेंगे तो उसका डिफिनीशन हम आगे आपको क्लियर करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में हमको क्या दिया है बच्चों, देखिए एक लाइन सेगमेंट दिया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हमको क्या दिया है, एक लाइन सेगमेंट दिया हुआ है। लाइन सेगमेंट को डिवाइड किया गया है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नाइन पॉइंट में डिवाइड किया गया है इसको, और इसको हम क्या बोले हैं, Q P Z Y X W A B C, अलग अलग हमने नाम दिया है, ठीक है। तो यहाँ हमको इक्वलिटी दिखानी है तो हम किससे, कौन से सेगमेंट को किसके बराबर दिखा सकते हैं। हमको फिल इन द ब्लैंक दिया है, यहाँ पर क्या दिया है, फिल इन द ब्लैंक दिया है, हमको fill in the blank complete करना है। अब देखिए सेगमेंट ए बी को पूछ रहा है, अब ए बी का डिस्टेंस कितना है, देखिए ए और बी, ए बी के डिस्टेंस को हम किसको किसको दिखा सकते हैं, हम सेगमेंट बी सी दिखा सकते हैं, सेगमेंट बी सी दिखा सकते हैं, या सेगमेंट ए डब्ल्यू दिखा सकते हैं, या डब्ल्यू एक्स दिखा सकते हैं। ऐसे हम किसी भी सेगमेंट को जितनी इसकी डिस्टेंस है उसके हिसाब से यहाँ पर दिखा सकते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट का आंसर आपको मिल गया। सेगमेंट देखिए यहाँ ए पी से दिया है, ए और पी, ए पी का डिस्टेंस कितना है, one two three four five, five column दिया है। तो ए पी को हम क्या दिखा सकते हैं, मान लीजिए जैसे हम जेड से लें तो जेड बी दिखा सकते हैं। क्या दिखाएंगे यहाँ, जेड बी। ठीक है, यहाँ से इसको मेजर करेंगे तो जेड बी का जितना मेजर है यहाँ से ए पी का मेजर है। या अगर हम क्यू से देखें तो क्यू से कहाँ तक देखना होगा बच्चों, क्यू से एक हम इस साइड बढ़ रहे हैं तो एक इधर से कम हो जाएगा, तो क्यू डब्ल्यू, क्यू डब्ल्यू दिखा सकते हैं। ठीक है, तो line segment A P equal to या कॉन्ग्रुएंट किससे है, जेड बी है, डब्ल्यू क्यू है, बहुत सारे यहाँ पर हम दिखा सकते हैं। ए सी, देखिए ए सी कितना आ रहा है, यहाँ से शुरू हो रहा है और यहाँ पर ख़त्म हो रहा है। ठीक है, दो पॉइंट तक जा रहा है। तो अब इसको हम क्या दिखा सकते हैं, ए सी को ए एक्स दिखा सकते हैं, या हम आगे क्या दिखा सकते हैं, इसको मेजर करके आप एक्स जेड दिखा सकते हैं, या हम डब्ल्यू पी दिखा सकते हैं। ऐसे हम मेजर करते हैं। ठीक है, तो ए सी, ए सी को हम क्या दिखा सकते हैं बच्चों, ए एक्स दिखा सकते हैं, ए एक्स के बराबर है। ठीक है, इसका मेजरमेंट इसका मेजरमेंट बराबर है। या हम एक्स जेड दिखा सकते हैं, एक्स जेड दिखा सकते हैं, या पी पी वाई दिखा सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से इसको करना है। अब यहाँ सेगमेंट बी वाई, देखिए बी वाई कितना हो रहा है, one two three four, four column, तो फोर आप ले लीजिए, बी से वाई है तो ए से जेड ले लीजिए, तो इसको हम A Z, A Z is the congruence of B Y हो जाएगा। तो ऐसे आप यहाँ से मेजर करके कुछ भी, किसी का आंसर कुछ आएगा, किसी बच्चे का कुछ आएगा, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, मेजरमेंट इक्वल होना चाहिए। देखिए वाई क्यू, वाई कहाँ है हमारा, वाई और क्यू वन टू थ्री, तो वाई से हम क्या ले सकते हैं, वाई क्यू के लिए हम ले सकते हैं जेड, यहाँ से ले लें जेड एक्स दो हुआ, जेड डब्ल्यू ले लेते हैं, जेड डब्ल्यू ले लेते हैं। ठीक, और यहाँ बी डब्ल्यू, बी से डब्ल्यू दो कॉलम है तो दो यहाँ ले लीजिए, डब्ल्यू वाई ले लीजिए, डब्ल्यू वाई ले लीजिए। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर जो टू है, क्वेश्चन नंबर वन और प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स हमारा कॉन्ग्रुएंस ऑफ सेगमेंट के बारे में जो दिया है, इस पार्ट को हम यहाँ पर कंप्लीट कर दिए। तो अब आप इसको मेजर कीजिए, आप लाइन ड्रॉ कीजिएगा अपने से, अपने से कुछ मेजरमेंट लीजिए और उसको डायग्राम को बनाकर सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। सॉल्व यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर हमको कांग्रुएंसी दिखाना है, यहाँ पर हमको एक दूसरे का कांग्रुएंट दिखाना है। तो बच्चों इस तरह से आप यहाँ पर जैसे डायग्राम बना है और एक डायग्राम बनाइए, दो बनाइए, तीन बनाइए। अगर आपने दो या तीन बनाकर सॉल्व कर लिया तो लाइफ में आपको इसमें कहीं पर भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और मैथ आपको एकदम हलवा लगने लगेगा। मैथ आपको एकदम हलवा लगेगा, लगेगा मैथ तो कुछ है ही नहीं। जिससे जो बच्चे डरते हैं, Geometry से जो बच्चे डरते हैं, आप उनके लिए एग्जाम्पल बन सकते हैं। कब? जब आप प्रैक्टिस करेंगे और हमारे बताए हुए रूल पर आप चलेंगे। तो इसके लिए आप हमारे वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में इसको शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बच्चों अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब करने के लिए बोलिए। आपके लिए इतना मेहनत करके हम जो वीडियो बना रहे हैं, तो आप हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने दोस्तों में जितने से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करेंगे, जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारे वीडियो की रीच होगी, उतना ही हमारे लिए आपके, आपका तो काम होगा ही होगा, आपको पढ़ने को मिलेगा और हमको क्या मिलेगा, हमको बस आप लोगों से मोटिवेशन मिलेगा कि हमको वीडियो बनाने में मज़ा आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि अगर बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा देखेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा व्यू बढ़ेगा, तो हमको यहाँ से बहुत अच्छा क्या मिलता है, यहाँ हमको मोटिवेशन मिलता है। और वो मोटिवेशन का कारण कौन है? सिर्फ और सिर्फ आप हो बच्चों। तो हमारा रिक्वेस्ट आपसे यही है कि आप हमारे पूंजी हो, एक तरह से कैपिटल हो, एक तरह से प्रॉपर्टी हो, तो प्लीज़ आप हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।